आपके स्वास्थ्य से संबंधित अधिक जानकारी पाने के लिए Ayurveda care चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हर नई वीडियो अपडेट के लिए बेल आइकॉन को क्लिक करें।
हे दोस्तों, welcome to Ayurveda care channel. आज हम इस video में देखेंगे kiwi फल के खाने के फायदे और कुछ नुकसानात के बारे में। kiwi fruit या kiwi, जिसको दुनिया भर में चाइनीज गुजबेरी के नाम से भी जाना जाता है, अकेले चाइना में दुनिया का लगभग छप्पन प्रतिशत किवी फल का उत्पादन किया जाता है। इस फल का नाम kiwi fruit तब रखा गया जब यह पहली बार न्यूजीलैंड से अमेरिका भेजा गया। kiwi fruit को कच्चा या जूस निकालकर या दूसरे खाद्य पदार्थों के साथ मिलाकर खा सकते हैं। इस फल को पूरा खाया जा सकता है, लेकिन ज्यादातर लोग इसकी बाहरी स्किन को निकालकर ही खाते हैं। चाइना में यह फल बच्चों के शारीरिक विकास और प्रसूति हुई महिलाओं को दवा के स्वरूप में दिया जाता है। इस फल में एक्टिनिडिन नामक घटक होता है जो हमारी पचन क्रिया को सुधारता है। इसमें फाइबर अधिक होने से पेट की बीमारियों में लाभदायक है। इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू की बात करें तो यह लगभग सौ ग्राम में आपको इकसठ कैलोरी देता है। इसमें सबसे ज़्यादा विटामिन सी, विटामिन के के साथ कई माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं। kiwi fruit में ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स और कैरोटीन्स होते हैं। यह हमारे आंखों की रक्षा करता है और macular degeneration जैसे रोगों से हमको बचाए रखता है। दो हज़ार चौदह में की गई एक रिसर्च के मुताबिक इस फल में high dose of vitamin C रहने की वजह से यह हमारे इम्यूनिटी को बढ़ाता है। किवी फल में मौजूद हाई एंटीऑक्सीडेंट अस्थमा बीमारियों में रोगियों के लिए लाभप्रद होता है। किवी फल के उपयोग से हड्डियां मजबूत होती हैं। यह फल हमारे शरीर के प्लेटलेट्स की संख्या भी बढ़ाता है, इसीलिए आजकल ज़्यादातर लोग इस फल का उपयोग प्लेटलेट्स की संख्या बढ़ाने में करते हैं। जैसे कि हमने देखा है कि इसमें high dose of vitamin C होता है जो हमारी त्वचा को भी सुंदर बनाता है। आइए देखते हैं kiwi फल को खाने से पूर्व ले जाने वाली सावधानियां और इसके कुछ नुकसानात के बारे में। वैसे तो kiwi फल बहुत ही सेफ है, लेकिन कुछ लोगों को इसकी एलर्जी भी होती है, जैसे कि त्वचा में सूजन आना, सांस लेने में परेशानी होना, दम लगना या उल्टी जैसा या पेट दर्द होना। कुछ रेयर केस में यह फल खाने से रक्तस्राव नहीं रुकता, इसीलिए सर्जरी के बाद इस फल को ना खाएं। इस video को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, अगर आपके कुछ प्रश्न हो तो कमेंट कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमारा वीडियो शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।